बॉर्णिंग एरिवन चुलों आज हम मैथमेट्रिक बूक में स्टार्ट करते हैं हमारे यहां से हमने चेप्टर 2 स्टार्ट कर दिया था हमने इतना सारा कर दिया था जो आपने नहीं देखा है यह वीडियो तो उसे देख लें स्टार्ट करेंगे क्योंकि यहां तक का हमारा हो गया था जो आगे वाले वीडियो में है तो आपको आपकी फूक में देख लेना है यहां पर है क्लास जम अब यहां पर जम टू स्टेप फोरवर्ड मतलब कि टू स्टेप आगे चलना है तो देखो 104 है 104 तो 106 108 तो यहां पर क्या होगा तो यहां पर है तो 110 फिस टू स्टेप 112 और 140 यहां पर यहां पर फिस यहां पर है जम टू स्टेप बेकवर्ड मतलब कि पीछे जाना है तो 2 262 है यहाँ पर 2 step पीछे जाना है ओके फिर 2 step पीछे तो 62 है तो यहाँ पर 60 हो गया है बैक जाना है पीछे जाना है तो 258 60 के बाद पहले वाले दो नंबर आगे जाएंगे 58 तो यहाँ पर 256 ओके 254 एंड 252 क्योंकि बैक जा रहे हैं ओके आगे पीछे जा रहे हैं तो 250 अभी jump step step 10 step forward मतलब के 10 step step अभी directly तो 110 120 130 140 150 160 and 170 ओके फिर यहाँ पर jump 10 step backward मतलब के पीछे जाना है 200 190 180 170 160 150 and 140 सबने में रहे हैं 10 step काउंटिंग दे पैटन पैटन के अकोडिंग काउंटिंग करें रहे हैं तो 550 है तो 560 ओके तो यहाँ पर 570 तो यहाँ पर क्या होगा 58080 10 step यहाँ पर भी चलना है 590 फिर 600 और 610 समन में है बैच्चों यहाँ अक्से साइस पूरी आपके 80 अंडेस्टेंड बच्चों अभी नाव यहाँ पर है 209 देखिए यहाँ पर 9 है 207 है 205 है मतलब के 22 step कम है 9 6 8 फिर 8 और 6 8 और 7 देखिए यहाँ पर 8 छोड के एक नमब लिका है ना बच्चों तो समन में है तो देखिए यहाँ पर 209 है 8 को छोड़ी है 208 को छोड़ी है 207 205 203 क्यों कि 4 को छोड़ी है 201 1190 और 197 ओके 206 में एक आप हाँ 101 है 102 तो 103 104 105 106 107 खीजरी शाबकी अःब नहों किक लिका इंब लेजी ख्रिजी ख्रूप है इसीजन ख्रूप लेजी ख्रोप फोड़ी जिगन से फिर गृटसब पॉच्छdest 10, 100 and lose item अभी यहां पर क्या है? एक जंगल में सॉप है लेजरी क्रीजी सॉप है जो कुछ भी चीजे देती हैं वो पैकेट में देती है 10 के, 100 के and lose item यहां पर है थोड़ा lose item भी देती है छुटा भी देती है और 100 और 10 के पैकेट में देती है तो find out the many packets of 10, 100 and loose items each animals will take fill in the blank अब यह है क्या बोले है कि find out how many packets कितने packets 10, 100 के और loose items के लेने पड़ेंगे कोई एक animal को के fill in the blank देखें यह आपर है यह animal है फर्स्ट example हमको करके लिए है यहाँ पर देखो rabbit ने carrot लिए है 143 तो packet of 100 की 1 अब यहाँ पर 100 प्लस 40 प्लस 3 है ना तो यहाँ पर 100 के pocket 10 sorry 1 ओके फिर यहाँ पर 4 40 के 4 मतले कि 40 तो package of 10 के 10 की place में देखो यहाँ पर place value हमें मालूम है बच्चो 1 4 3 तो हम छोटे अब भी आप देख लो 1st and 2nd में आपको पढ़के आए है यह 1 की place है यह 10 की place है यह 10 की place और यह 100 की place यह 100 की place 1 की place में 3 है इसका मतलब के 3 item 10 की place में 4 है इसका मतलब है 4040 और 100 की place में 1 है तो इसका मतलब के 100 understand ही समदना बहुत ही ज़रूरी है इसलिए मैंने यहाँ पर आपको write करके दिखाएं चुले यहाँ पर 1 4 3 तो मतलब के 1 packet 100 का 4 packet 10 के और 3 loose कितने 3 ओके understand 3 इस तरह से यहाँ पर भी करेंगे चुले packet of 100 की कितने 200 की यहाँ पर 10 10 packet और यहाँ पर कुछ भी नहीं 0 ओके 1 की place में की loose नहीं है फिर यहाँ पर packet of 100 के कितने 200 फिर यहाँ पर packet of 10 10 की place में 4 है तो 40 और यहाँ पर loose item 2 यह 2 packet of 100 की कितने हैं 5 तो 500 यहाँ पर packet of 10 250 और यहाँ पर loose item 2 अंजमी कि वाँ पर यहाँ पर्टब यहाँ घराइंगे ।ो और एक कोई है, तो हम कुछ भी स्वापिंग करने चाहते हैं, हमारा पस पैसे होने चाहिए, तो यहाँ पर मनी लेना है, इस तरह से, तो यहाँ पर 420, तो किस तरह से, चलों यहाँ पर देखो, 100 की नॉट है, फिर 20 रूपीज की नॉट है, 10 रूपीज की नॉट है, तो देखो बच्चो, हम 400, 20 रूपीज का कुछ भी पर्चिस करेंगे, तो हमें 100 की कितनी नॉट देनी पड़ेगी, 400 है, 4 नॉट 100 की देनी पड़ेगी, ओके, नॉट 100 की, ओके, कितनी देनी पड़ेगी, 4, understand, फिर यहाँ पर, देखो यहाँ अबर 20 है, यहाँ पर 20 रूपीज है, सोरी बच्चे थोड़ा आपको टीस्टप हो रहा था, ओके, चिले यहाँ पर है, how they will play pay him for what they have taken 420 तो हम 100-100 की 4 not देंगे और फिर 20 रुपीज मतलब की 10 रुपीज 2 not और यहाँ पर coin coin हमे कुछ भी नहीं देना है क्योंकि यहाँ पर lose नहीं है यहाँ पर 60 पैसा नहीं है ना समझ माँ है बच्चू तो coin में 10 तीर यहाँ पर डेबिट ने 400 sorry 143 तो 100 में 1 not देंगे क्योंकि 100 है यहाँ पर not 20 के 10 के 10 के नौट हम कितने देंगे 4 कितने देंगे 4 पर यहाँ पर coin कितने देंगे 3 understand आप ऐसे दुकार में कुछ भी purchase करने जाते हो तो 100 में रहता है तो हम ज्यादे था 100 के नौट देखते हैं फिर ऐसे छुट्टे देंगे 42 तो 10 10 के नौट देते हैं और coins छुट्टे देते हैं 242 तो हम कितनी 100 के कितनी नौट देंगे 2 और 10 की 4 और coin 2 understand तो यहाँ पर 55 है तो 100 नहीं 100 के प्रेस में कुछ है यहाँ पर 100 100 की प्रेस में कुछ नहीं तो यहाँ पर कुछ नहीं देंगे 0 otherwise 0 फिर यहाँ पर 10 की नहीं प्रेस में 5 है यह 10 की प्रेस और यह coin भी 5 55 रुपीज देंगे फिर यहाँ पर चलो नाओ Who am I match with the number मैं कौन हूँ नंबर match करना है आपको फिर्स है account between 40 and 15 50, 40 and 50 and there are in 5 in my name यहाँ पर देखो मैं 40 और 50 के बीच का हूँ there is 5 in मेरे घर पे and there is 5 in my name मेरे नेम में 5 भी है तो 40 and 50 के बीच में यहाँ से कौन सा नंबर है यहाँ यहाँ पर देखो यहाँ पर बच्चो 90 के नंजदिक है 90 के नंजदिक तो 89 और नहीं 90 सबसे नंजदिक यह है 96 सो बहुत दूर है तो 89 understand यह second answer यह हुआ if you hit a 4 after me you score a century क्या भोलने है कि मेरे after मतलए कि मेरे बाद आप 4 4 add कर दोगे तो you score century कर देंगे century मतलब के 100 हमें मालू हमें में चमें century मारी सची ने century मारी हमें century मतलब के 100 100 तो 4 96 97 98 99 और 100 यह पर 4 add करने से 100 बनता है तो यह number हुआ 96 understand बच्चो अभी next I am equal to 10 knots of 10 अभी 10 10 की देखू यहाँ पर 10 10 की 10 knots ले लो 1 knot 10 ऐसे में 10 10 की कितनी knot ले लो 10 10 10 यह 10 रुपीज है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 or 10 तो 10 10 की में 10 knot ले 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 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 90 90 and 100 तो understand चलो नाँ तो यह हुआ 100 okay समझ में बच्चो 10 10 की 10 ने लोग की काउंट करो आप तो 100 होगा I am a century plus half century क्या बोलने के में half century मतब के 100 okay half century मतब की इस क्या दे 50 50 50 100 plus 50 150 150 I am exactly in between 77 and 97 तो यहाँ पर कौनसा एक नंबर बच्च गया है यह 87 तो नाँ 87 okay understand नाँ नेक्ट how many are पीस अभी कितने ही यहाँ पर आपको बोलना है चलो यहाँ पर first है यहाँ पर 100 100 की नौट है यह 100 यह भी 100 okay मतलब के 200 और कितने ही यहाँ पर 10 10 की यह 10 10 10 10 तो 200 40 रुपीज okay देखें यहाँ पर 200 and 1 2 3 4 40 रुपीज तो के यहाँ पर 100 100 100 और यह 10 और लूज कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो के मतलब के 300 300 10 और यह 90 तो के 300 प्लस 10 प्लस 9 तो इतने रुपीज हुए okay स्टेक फिर यहाँ पर 100 है यह 100 है तो मतलब के 200 10 की पर इसमें 1 110 है और लूज 2 ब्लॉक्स है ओके फिर यहाँ पर 100 में 1 ओके बीज है ओके फिर 1 2 3 3 और 1 2 3 4 5 6 7 8 यहाँ पर कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 तो यहाँ पर 8 4 अंडिस्टेंड इसमें अभी नेक्ट 1 2 3 300 और यहाँ पर 1 और 20 यह तेकी है हम देखते हैं कितने रिखाई दे रहे हैं बच्च आपको 10 है या 20 है okay 20 है 10 10 की 2 है रिखाई दे रहे हैं यहाँ यहाँ पर लिखा है तो यहाँ पर 20 okay understand it बच्चो अभी नाव नेक्ट यहाँ पर एक पिक्चर है counting of moon mama okay moon mama chanda mama counting करना है chanda mama chanda mama counting करे I am a chanda mama I am a chanda mama I have so many friends which twinkle in the sky मेरे पास बहुत सारे friend है twinkle yes you are right my friends are star one day all of them come to my home I started counting to see how many friends had come but my friends were too many so they remember their numbers I did something like this अब यहाँ पर क्या बोड़े कि मेरे मैं एक चanda mama हूँ मेरे star सारे मेरे मित्र है friend है और एक दिन सब मेरे घर पे बैठने आए मतब घर पे आए okay घर पे आए ना Sunday होता है तो हम किसी के भी घर में जाते हैं घर में मिलने जाते हैं friend के घर जाते हैं तो इससे तरह star अपने moon moon के घर सारे गए हैं तो moon ने उनको counting करना मतब कि counting करना start कर दिया कि कितने मेरे friend आए थे हैं तो moon mama counting his starry friend अभी यहाँ पर देखो counted one star and kept one card in my pocket अभी इस तरह से एक star के बल्ले करना है one for one star two for two star यह से two star होते हैं two card one two three four five तो how many star two five फिर when I had ten ten होगे देखो यहाँ पर one two three four five six seven eight nine ten ten complete होगे तो ten के लिए yellow card ten के लिए one yellow card understand अभी यहाँ पर one two three four five six seven eight nine ten ten है मतलब कि कितने हुए ten cards है तो ten के ten cards तो hundred हुए understand देखें आप counting करो ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety and hundred है ना चोलो नाउ यहाँ पर एक exercise है which card will I have in my pocket if I have counted तो हमें मून की help करनी है यहाँ पर 90 होए तो 90 मतलब के ten plus nine तो ten का one card all loose one two three four five six seven eight nine अब यहाँ पर twenty तो twenty plus one तो twenty मतलब के two and one उके समन मैं और one चोलो 95 तो 95 के लिए one two three four five six seven eight nine उके और five one two three four five इस तरह से two hundred तो two hundred के लिए one green card second one green card और यह loose के लिए one understand अभी इस तरह से यहाँ पर भी two hundred तो two hundred के लिए encircle two card ओके फिर यहाँ पर sixty तो ten वाले six card ओके आपको ट्रो करना है बच्चो और color फिल करना है तो कर सकते हो अभी यहाँ पर three hundred तो one two three three card hundred के तो three hundred six तो three card hundred के and six triangle वाले card ओके one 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 फिर three hundred forty four तो three hundred three hundred hundred के परेस में three है तो three hundred four है one two three four and यह four है once वाली one two three four फिर three hundred fifty तो one two three three hundred और fifty के लिए one two three four five ओके इस तरह से आपको four hundred तो one two three four hundred understand it बच्चो अभी next चली यह भी counting ही कहना है यह last है हमारा chapter two का last point है when I had ten ten cards in my pockets I know had counting twenty stars now you tell me the number of stars counting is case write the answer in blank space कभी यहापर ten और twenty okay तो hundred one two three तो thirty होए तो one hundred thirty यहापर क्या लिखेंगे one hundred thirty यहापर ten ten तो twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six कितने card होए twenty six यहापर hundred है one two three three hundred और यह ten okay तो three hundred ten understand यहापर one two three four four hundred यहापर one two three four five six hundred six है ना one two three four five six hundred और one two three two is कितने six hundred three understand आप counting करो किता आ जाएगा चलो यहापर one two three four five six seven eight nine ten तो यहापर hundred hundred ten time है तो one thousand होगा कौन सा नमर में बनेगा one thousand और यहापर one two three one two three four five six देखने आपर six है plus one two three three hundred प्लस यह ten तो three hundred six twenty one इस तरह भी आप काउंट कर सकते ओके फिर one two three four तो four hundred प्लस one two three three तरह देखने प्लस और यह one तो four hundred थर्टी one कौन सा नमर बना four hundred थर्टी one ओके बच्चों यहापर हमारा chapter number two complete हो रहा है okay chapter number one and two complete हो गया है आप कर लिजे फिर में यह आपकी workbook है इसमें आपको आपके chapter number two करना स्टार्ट कर देना है ओके one with the numbers यह सारा आपको exercise करना स्टार्ट कर देना है मैं आपको करवाऊंगी पर हमारा syllabus कत्ब होनी के बाद में मैं रेक्टिस करवाऊंगी ओके understand अभी इस पंसली syllabus है जून में फर्स चेप्टर खरम्टेट हो गया है जूलाई जूलाई का और एक चेप्टर बाद की है तो जूलाई में और एक चेप्टर हम करेंगे फिर अगेस्ट में फोर और फाइन तो आपको फर्स और इस चेप्टर वर्क बूप में करना स्टार्ट कर देना है मैं इसके आंसर आपको भेज़ूंगी मैं करवाऊंगी वीडियो रेक्टर भी बनाऊंगी बड़ पहले उसके पहले आपको प्रैक्टिस घर पे करने है अटे चे करे बड़ाई वीडियो जाएंगी